मूवी की शुरुआत में हमें एक घर दिखाया जाता है जिसमें छह लोग रहते थे और इनके नाम कोरल, क्रिस्टोफर, पैथी और कोरी और कैरी और ये सब बच्चे के पिता जिसके नाम था विल्ट। वो हमेशा काम के लिए घर के बाहर ही रहते थे। आज बहुत दिनों बाद विल्ट अपने घर पर आई है, इसलिए उसका बच्चे और पत्नी बहुत खुश थे। विल्ट अपनी पत्नी के लिए एक नेकलेस ले आए थे और इसी बीच हमें पता चलती है कि विल्ट का प्रमोशन हुआ है, इसलिए उसके काम के साथ साथ उसका सैलरी भी बढ़ गई है। इस खुशी में वो आज रात पार्टी रखी है, पर इस पार्टी में विल्ट के बदले एक ऑफिसर यहाँ आती है और विल्ट की वाइफ को बताती है कि विल्ट की एक्सीडेंट हुई है और वो मर गई है। ये सुन कोरल काफी शॉक्ड होती है और धीरे धीरे डिप्रेशन में चली जाती है। कुछ दिन बीत जाने के बाद कैथी अपनी माँ को फ्यूचर में बारे में पूछता है। इस पर कोरल बताती है कि इस हालत में नौकरी करना बहुत मुश्किल है क्योंकि मैं हाउस वाइफ के साथ साथ चार बच्चों की माँ भी हूँ। इस सिचुएशन में कोरल एक एड्रेस पर चिट्ठी भेजती है और उसका जवाब भी आती है, जो पढ़कर कोरल बहुत खुश हो जाती है। कोरल अपने बच्चों को बताती है कि मैं जो एड्रेस पर चिट्ठी भेज रहा था वो तुम्हारे नाना की एड्रेस थी। तब कैथी अपने माँ को बताती है कि आपने तो बताया था मेरा कोई नाना नहीं है, असल में तुम्हारा पिता और मैं भाग कर शादी किया था, जिस कारण तुम्हारा नाना नानी मुझ पर बहुत गुस्से थे, इसीलिए तुम्हारे पिता ने मुझे ये सब बोलने के लिए मना किया था। कोरल और भी बताती है कि मेरे लिए तुम सबको पालना बहुत मुश्किल हो रही है और तुम्हारा नाना बहुत अमीर आदमी है, इसीलिए हम आज ही वहाँ जाने के लिए निकलेंगे। खैर इसके बाद जब वो अपने नाना के घर पहुँचती है तो बच्चे को ये जगह अच्छी नहीं लगती क्योंकि ये जगह काफी सुनसान और डरावनी थी। और तभी हम कोरल की मम ओलिविया को देखती है जो बहुत ही गुस्सैली थी। और तभी ओलिविया बताती है कि इस घर में मैं कोई भी बच्चे की शोरगुल नहीं सुनना चाहता और क्योंकि तुम सब यही रहोगे इसलिए मेरा रूल फॉलो करके तुम्हें चलना पड़ेगा और अगर कोई भी मेरे बातों के खिलाफ हुई तो मैं सबको यहाँ से निकाल दूंगा। बच्चे को और भी बताती है जब तुम्हारे माँ घर से बाहर जाएगी तब मैं तुम सबको इस रूम में लॉक कर दूंगा ताकि तुम यहाँ से बाहर ना जा सको, क्योंकि तुम्हारी नाना को पता नहीं कि तुम सब यहाँ आई हो। इस पर कैथी बताती है कि आपने अब तक नाना को हमारे बारे में क्यों नहीं बताई। तब कोरल बताती है कि तुम्हारा नाना तुम्हारे पिता को बहुत हेट करती है और अब वो बहुत ही बूढ़े हो चुके हैं, इसीलिए वो किसी भी टाइम मर सकती है और वो मरने के साथ साथ उसका सारा प्रॉपर्टी हमारे हो जाएंगे। उस बच्चे के पास और कोई ऑप्शन नहीं था, इसीलिए उसका माँ को बात मानना पड़ता है। खैर इसके बाद उसका नानी बच्चे को कुछ रूल बताती है। वो बताती है कि तुम इस घर से कभी बाहर नहीं जा सकते और तुम सबको दिन में तीन बार खाना दिया जाएगा और लड़की लड़का एक बाथरूम नहीं यूज कर सकते। अगर छोटे बच्चों को खेलना है तो ऊपर एक एटिक रूम है, वहाँ जाकर खेल सकती है। इसके बाद ओलिविया जब यहाँ से जाती है तब बच्चे एटिक रूम देखने के लिए ऊपर जाती है, पर बच्चे को ये रूम बिल्कुल पसंद नहीं आती। खैर इसके बाद बच्चे जब एक दिन यहाँ पर शोर मचा रहे थे तब यहाँ पर उसका नानी आ जाती है क्योंकि इस बच्चे ने रूल तोड़ा है, इसीलिए उसे पनिशमेंट देने के लिए आए थे। पर कोरल बच्चे के सारे दोस्त अपने ऊपर ले लेती है।
इसके बाद ओलिविया कोरल को चाबुक से मारती है। जाने से पहले वो सब बच्चे को गालियाँ देती है और गाली देने के बाद यहाँ से चली जाती है। खैर, इसके बाद कैथी अपनी माँ से पूछता है कि नाना नानी पिता को इतना हेट क्यों करती है? असल में तुम्हारा नाना मुझे बहुत प्यार करते थे और तुम्हारा नाना ज़्यादा टाइम मेरे को देता था, जिस कारण तुम्हारा नाना तुम्हारे नानी को ज़्यादा टाइम नहीं देता था, इसलिए तुम्हारा नानी मुझ पर इतना गुस्से करती है। एक दिन उसका पिता उसका एक भाई को यहाँ ले आती है क्योंकि उसका मॉम डैड मर गए थे।
और वो रिश्ते में मेरे अंकल लगते थे।
पर वो लड़का बहुत ही हैंडसम था, इसलिए मैंने उसको पसंद करने लगा और वो मुझे भी पसंद करने लगा था, इसीलिए हम एक दिन भाग के शादी किए थे। इसीलिए तुम्हारा नाना हम सबको यहाँ से निकाल देती है और हम सबको हेट करने लगी है। पर इधर बहुत टाइम बीत जाने के बाद भी कोरल अपने बच्चों से मिलने नहीं आती। इसके बाद कोरल जब इनसे मिलने आती है तो वो बच्चे काफ़ी खुश हो जाती है। तभी कहते अपने माँ से पूछता है कि आप कब हमारे बारे में नाना को बताएँगे। इस पर कोरल कहते हैं कि मैं ये बात कभी भी नहीं बताऊंगा क्योंकि ये इम्पॉसिबल है, क्योंकि जब मैं यहाँ आया था तो तब मेरे और मेरे डैड के बीच ये बातें हुई थी कि अगर कोरल का कोई बच्चा नहीं होगा तो वो तभी इस घर में आ सकती है। और वो अपने पिता को बताया था कि मेरा कोई बच्चा नहीं है। और ये सुनकर कैथी को काफ़ी बुरा लगती है और उसे ये लगती थी कि उसका माँ उसे यहाँ बंद करके रखी है। इधर कैथी अपने छोटे भाई बहनों को माँ की तरह ही ध्यान रख रहे थे क्योंकि बहुत दिनों से कोरल इनसे मिलने नहीं आया है। एक दिन जब कोरल इन सबसे मिलने के लिए आती है तब वो उन सब के लिए बहुत कपड़े और गिफ्ट ले आते हैं। तब कोरल बच्चों को बताती है आज रात इस घर में एक पार्टी है। ये सुन कैथी और क्रिस्टोफर पार्टी में जाने के लिए जिद करने लगती है। कोरल इस पर राजी हो जाती है पर उन सबको बताती है कि तुम सब किसी के सामने नहीं आ सकते, तुम्हें ये सब छिप के देखना पड़ेगा और उनको टेबल के नीचे छिपा देती है। थोड़ी देर बाद पार्टी में कोरल के पिता भी आती है जो व्हील चेयर में बैठा हुआ था। इसके बाद पार्टी जब खत्म हो रहे थे तभी क्रिस्टोफर और कोरल देखता है कि उसका माँ अनजान आदमी के साथ किस कर रहे थे। ये देख कैथी वहाँ से चली जाती है और क्रिस्टोफर वो रूम पूरा देखना चाहता था, इसीलिए रूम देखने के लिए वो आगे जाती है। खैर इसके बाद जब कोरल को ये सब पता चलती है तो वो क्रिस्टोफर के जोर से एक थप्पड़ मारती है। इसके बाद कैथी एक दिन क्रिस्टोफर को एडल्ट बुक पढ़ने देख लेती है। खैर इसके बाद कोरल कैथी को एक ड्रेस पहनने के लिए देती है। जब कैथी ये ड्रेस पहन रहे थे तभी क्रिस्टोफर आ जाती है और कैथी को देखकर उसके अंदर फीलिंग आने लगती है, पर तभी यहाँ पर उनका नानी आ जाती है और ये सब देखकर उसे लगती है कि यह तो भाई बहन एक दूसरे के पीछे लग चुके हैं। ये सब देख पनिशमेंट देने के लिए क्रिस्टोफर को कैथी का हेयर काटने के लिए कहती है। अगर वो उसका बाल नहीं काटा तो अगले एक हफ्ते तक उसे खाना नहीं मिलेगा। पर थोड़ी देर बाद ही नानी उनको खाना देती है। पर रात में ओलिविया आकर कैथी के बालों में गम लगा देती है, जिस वजह से क्रिस्टोफर को कैथी का हेयर काटना ही पड़ता है। पर बाल काटने के टाइम वो एक दूसरे के पास आ रहे थे, तब इन दोनों के बीच फीलिंग आ रही थी। इसके बाद अगले सीन में कोरल को दिखाया जाता है जो पाँच महीने बाद अपने बच्चों से मिलने के लिए आई है। यहाँ आकर कोरल कहती है कि मैंने एक शादी कर लिया है।
और वो पिछले पाँच महीने से हनीमून में थे, इसलिए बच्चों के साथ मिलने नहीं आए थे। ये सुनकर क्रिस्टोफर और कैथी बहुत गुस्सा करती है और उसे गालियाँ देती है। इसके बाद वो बच्चों को शांत करने के लिए बच्चों के लिए डोनट भेजती है। खैर, अगले सीन में हम देखते हैं कि क्रिस्टोफर बड़े ही चालाकी से अपने नानी से एक चाबी का एक प्रिंट ले लेती है और वो यहाँ से बहुत सारे पैसे चुरा कर भागने की प्लान करती है। इसीलिए वो सब घर में चोरी करने लगती है और पैसे इकट्ठा करने लगती है। इसके बाद एक दिन चोरी करते टाइम उसे एक बुक मिलती है, जिस पर इंटीमेट होने की सारे पोजीशन लिखा हुआ था। बुक पढ़ने की वजह से इन दोनों के बीच और भी ज़्यादा फीलिंग आती है और उसी रात ही उन दोनों पहली बार के लिए इंटीमेट होती है। अगले दिन उनके छोटे भाई कैरी को दिखाया जाता है, जो कि बहुत बीमार थे, इसलिए ना चाहते हुए भी कोरल अपने बच्चों को हॉस्पिटल ले जाते हैं। कुछ दिन बाद कोरल यहाँ पर आती है और कहती है कि कैरी का फ़ूड पॉइजनिंग हुआ था, इसीलिए वो मर गए हैं। इसी बीच उन दोनों ने बहुत सारे पैसे इकट्ठे कर लिए हैं, जिसे लेकर वो भाग सकती है। और आज ही वो सब यहाँ से भागने के लिए प्लान करते हैं। तब कोडी उसे एक चूहा दिखाती है और कहती है कि देखो ये मर चुका है और ये चूहे ने कुछ देर पहले ही डोनट खाया था। ये देख वो समझ जाती है कि उसके माँ उसे माँ उन सबको मारना चाहता है ताकि वो अपने बाकी लाइफ अच्छे से जी सके। कुछ देर बाद तभी यह ओलिविया आती है और उसे देखते ही ये तीनों भागने लगती है और ओलिविया इन सबको रोकने की कोशिश करते हैं, पर तभी बच्चे यहाँ के सारे लाइट बंद कर देते हैं, क्योंकि बच्चों को पता था ओलिविया अंधेरों में डरती है और ओलिविया अंधेरे में काफी डर जाती है और उन सबको यहाँ से जाने के लिए मना करती है। इस पर क्रिस्टोफर कहता है कि तुमने तो हम सबको मारना चाहता था। इस पर ओलिविया कहती है कि मैं नहीं, तुम्हारे माँ ने ही डोनट पर जहर मिलाया था। ये सुनकर बच्चों को कोई भी बुरा नहीं लगता, क्योंकि उसके पास उसका माँ पहले ही मर चुके थे। इसके बाद ये तीनों ऊपर से नीचे रस्सी फेंकती है और यहाँ से भाग जाती है और भागकर एक ट्रेन में चढ़ती है और ये दिखाते हुए ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है।